लाल बहातुर शास्त्री ये चिकित साले सुपेला के सामने गुजरती हुई नैशनल हाइवे पर चलना अपनी मौत को दावर देने के बराबर साभीत हो रहा है क्योंकि हाइवे सड़क पर बने हुए जानलेवा गड़े प्रति दिन किसी ना किसी को अपनी चबेट में ले ही लेते हैं लाल बहातुर शास्त्री सास्की चिकित साले सुपेला में स्थित साइकल स्टेंड में कारेरत करमचारी इन दिनों देव दूत की भूमी का अनिभा रहे हैं क्योंकि ठीक अस्पदाल के सामने से गुजरती नैशनल हाइवे सड़क पर एक लंबे समय से जानलेवा गड़े बने हुए हैं और विडंबना यह भी देखिए कि इसी स्थान पर किसी भी प्रकार की प्रकाश विवस्ता भी नहीं है इसलिए दिन हो या रात अचानक या गड़ा सामने आने से दोपहिया वहन सवार खुद को बचाने के चक्कर में अपना संतुलन खो देते हैं और दुरघटना के शिकार हो जाते हैं तब अस्पताल परिसर में स्थित साइकल स्टेंड में कारेरत कर्मचारी दोड़ कर पीडित को उठाते हैं और अस्पताल में भरती भी कराते हैं जब हम यह माजरा अपने कैमरे में कैद कर रहे थे तब ही एक दुरघटना भी हमारे कैमरे में कैद हो गई इसके लिए कई बार अस्पताल प्रबंदन सही शाशन प्रशासन को इसकी जानगारी भी दी गई है परन्तों किसी के कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही है और यहां दुरगटनाओं पर दुरगटनाएं होती जा रही है लाल भादुर शास्त्री सास बहुत लोग को बोल चुका हूं यहां पर आप रोड देख रहे होंगे इतना खराब कि डेली कम से कम 10 वैक्ति का एक्सिरेंट होता है यहां पर बहुत लोग का और यह है कि चलो बात में अस्प्रेल को हम लोग क्या है जो आप लोग देखिया ज्यादा चूप करते हैं कि आपको डेली का मतलब साम को आप आजाईए बैठ जाईए आपको डेली कमते कम पांते चेकर देखने मिलेगा यह रोड के नाम यह भी देखते हैं इधर कभी खराब है पूरा आगे का उधर भी खराब है और हम लोग नहीं पर बन गया लेकिन इसके बारे में अभी तक शायद साशन पर शासन किसी और गंबीर हाथ से का इंतजार कर रहा है जिसके बाद ही शासन पर शासन गहरी नीन से जाक पाएगा ग्रेंडेसियन नियूस के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट